Good afternoon friends, my name is Raj and you are watching your favorite channel Raj Technical Analysis. आज का डेट है 17 जुलाई 2022। आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर मंथली preview करेंगे वो है Bajaj finserv, जो मैंने आपको पहले भी बोला था वॉच लिस्ट में रहना चाहिए। Bajaj फाइनेंस और इन्फोसिस तीनों के तीनों बहुत अच्छे शेयर्स है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर है। करेक्शन जब भी होता है, मैंने आपको हमेशा बोला ये तीन शेयर आपके शेयर लिस्ट में रहेंगे, करेक्शन होगा आप इसे बाई करेंगे तो डेफिनेटली आपको ये अच्छा प्रॉफिट देने वाले हैं। तो वीडियो पूरा देखते रहिए, पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको कहीं ना कहीं टिप्स मिलता है जो आपको share analysis करने में काफ़ी मदद करेगा। साथ में आप कोई भी कंपनी के ऊपर वीडियो बनवाना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स पे बताइए ताकि मैं उस पर जल्द से जल्द रिसर्च करके वीडियो बना सकूं। बट वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको भी रेगुलर अपडेट मिलता रहे। मेरे चैनल की यूएसपी है कि मैं आपको डेट के साथ वीडियो बनाता हूँ और आपको सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताने की कोशिश करता हूँ। मेरे चैनल की दूसरी बड़ी यूएसपी ये है कि मैं यहाँ पे हर महीने आप लोगों के लिए मंथली preview भी अपडेटेड कराता हूँ। इससे अगर आप इन शेयर्स पे इन्वेस्ट कर रहे हैं, ट्रेड कर रहे हैं, तो आपको हर महीने इन शेयर्स के सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस अपडेट होते रहते हैं। साथ में आप मेरी प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं, यहाँ पे भी मैंने आप लोगों के लिए कैटेगरी वाइज क्लासिफिकेशन किया हुआ है। अब बात करेंगे आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर मंथली preview कर रहे हैं, बट उससे पहले आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पर जरूर देखिए जहाँ पिछले महीने इन्हीं तीनों शेयर्स का मैंने मंथली preview किया था। बात करेंगे Bajaj finserv. Bajaj finserv company क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए। Bajaj finserv का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 5 जून 2022 को, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी बारह हज़ार six hundred ninety one rupees. Support one was eleven thousand, support two twelve thousand, support three thirteen thousand, resistance one was thirteen thousand, resistance two fourteen thousand and resistance three fifteen thousand. Bajaj finserv आज के डेट पर अगर आप देख रहे हैं 17 जुलाई 2022 इसकी जो क्लोजिंग है eleven thousand eight hundred forty point two five है। सेम सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस दे रहा हूँ। 11,000 पे पहला सपोर्ट, 12,000 पे दूसरा सपोर्ट, 13,000 पे तीसरा सपोर्ट, रेजिस्टेंस वन तेरह हज़ार, रेजिस्टेंस टू चौदह हज़ार और रेजिस्टेंस थ्री पंद्रह हज़ार। हाईएस्ट अगर आप इसका देख रहे हैं twelve thousand six eighty nine rupees है और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है वो है ten thousand seven hundred twenty seven rupees, जो कि है ऑलमोस्ट इलेवन थाउजेंड का आया है ये सपोर्ट वन जो मैंने आपको पिछले महीने दिया था। तेरह हज़ार इसने क्रॉस नहीं किया, मैंने पिछले महीने ही बताया था तेरह हज़ार सपोर्ट लेगा तो ही आगे जाएगा और रेजिस्टेंस वन भी इसका तेरह हज़ार का ही लेवल था। तो Bajaj finserv जरूर ऐड कर सकते हैं आप अपने पोर्टफोलियो पे इस प्राइस पे। अगर आप स्टॉप लॉस यूज़ करना चाहते हैं तो ग्यारह हज़ार का करना और टारगेट तेरह हज़ार का है, ये मैं आपको अभी सजेशन दे रहा हूँ। मैं फिर से बता दूं, मैं अपने चैनल के थ्रू कहीं पर भी बाई एस एल के रिकमेंडेशन नहीं देता, सजेशन देता हूँ। प्रॉफिट भी आपका है, लॉस भी आपका है, तो ये ख्याल आप ज़रूर रखिए। बात करेंगे Bajaj finance.
Bajaj finance company क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए। Bajaj फाइनेंस का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 5 जून 2022 को, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी 6028.20। Support 1 was 5000, support 2 5500, support 3 6000, resistance 1 was also 6000, resistance 2 6500, resistance 3 7000 का Bajaj फाइनेंस आज के डेट पे 17 जुलाई 2022 इसकी जो क्लोजिंग है 5915.20 है। सेम सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस इस पे भी है। 5000 पे पहला सपोर्ट, 5500 पे दूसरा सपोर्ट, 6000 पे तीसरा सपोर्ट, रेजिस्टेंस 1 6000, रेजिस्टेंस 2 6500 और रेजिस्टेंस 3 आपका 7000। हाईएस्ट अगर आप इसका देखेंगे 6054.00 है और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है 5220.00। पिछले महीने अगर आप देखेंगे सपोर्ट रेजिस्टेंस सेम दिया था 6000 का, 6000 जब भी, भी मैंने आप लोगों को सपोर्ट रेजिस्टेंस सेम रखा है। आप अगर मेरे वीडियो रेगुलरली देख रहे हैं तो आप ये चीज़ अच्छे से समझ चुके होंगे। बहुत इंपॉर्टेंट जोन रहता है वो चीज़, वो वैल्यू, वो प्राइस उस शेयर के लिए। बात करेंगे इन्फोसिस। इन्फोसिस कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए। इन्फोसिस का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 5 जून 2022 को, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी 1521.70, support 1 was 1300, support 2 1400, support 3 1500, resistance 1 1600, resistance 2 1700 और रेजिस्टेंस 3 1800 पे इन्फोसिस आज के डेट पे 17 जुलाई 2022 इसकी जो क्लोजिंग है 1430.35 है। सपोर्ट 1 1300, सपोर्ट 2 1400, सपोर्ट 3 1500, रेजिस्टेंस 1 1600, रेजिस्टेंस 2 1700 और रेजिस्टेंस 3 1800 पे। हाईएस्ट अगर आप इसका देख रहे हैं 1536.60 है और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है 1367.15 है। अगेन ये तीनों के तीनों शेयर जैसे मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग है, पोर्टफोलियो पे रखोगे, लॉन्ग टर्म के लिए रखोगे, 100% आपको फ़ायदा देगा। बट आपको डरना नहीं है जैसे करेक्शन होता है। बट अगेन मैं आपको एक चीज़ बता दूं, कोई भी शेयर कितना भी फंडामेंटली स्ट्रांग हो, अगर वो 52 वीक हाइस पे उसे बाई करने की गलती मत कीजिए। आप सोचिए जिस जिन बंदे ने Bajaj finserv को 19,000 पे खरीद लिया, 18,000 पे खरीद लिया, ऑफकोर्स वो लोग लॉस पे रहेंगे, बट आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। बट आपको भी पता है ये तीनों शेयर्स जैसे गिरते हैं तो वैल्यू वाइज बहुत कम होता है। सेम चीज़ अगर ये बढ़ते हैं, अप ट्रेंड में आते हैं, तो ये लोग एक दिन में भी आपका जो लॉस है वो रिकवर कर सकते हैं। 1000 का क्या बोलते हैं, 1000 से ज़्यादा Bajaj finserv बढ़ता है, आपने देखा भी है पहले भी इन शेयर्स पे, तो ये चीज़ ध्यान रखिए। इन्फोसिस अगेन मैं आपको बता दूं, अगर आप इसे बाई करना चाहते हैं, IT sector सारे के सारे अभी ऑलमोस्ट लोएस्ट पे चल रहे हैं, तो you have to be alert. But अगर आप बाई करना चाहते हैं फॉर लॉन्ग टर्म, आप ये प्राइस पे बहुत अच्छे से कर सकते हैं, क्योंकि 1400 का जो लेवल है इन्फोसिस का, आप देखिए कितनी बार वो सपोर्ट वहाँ से ले रहा है, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। 1300 पे आने का चांसेस बहुत कम है। आई मीन 1300 का लेवल नहीं बोल रहा हूँ, 1300 का टारगेट बता रहा हूँ। तो स्टॉप लॉस अगर आप यूज़ करेंगे 1300 का तो ये बहुत ज़्यादा हो जाएगा। बट 1430 पे अगर आप बाई करना चाहते हैं आप देखिए मार्केट में एक अच्छा पॉजिटिव साइन है, but you have to be alert क्योंकि मार्केट अभी बहुत वोलेटाइल है। तो अभी ऐसा सिचुएशन है कि वो या तो नीचे चला जाएगा या तो ऊपर चला जाएगा, बट आपके वॉच लिस्ट में ज़रूर होना चाहिए। कैंडल स्टिक का नॉलेज है तो ज़रूर आप बाई कर सकते हैं। इन्फोसिस का 1430 से 1500 के लिए मिनिमम मैं बता रहा हूँ 1500 और 1400 का स्टॉप लॉस यूज़ कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे। अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। जैसे मैं आपको सपोर्ट कर रहा हूँ सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस देकर, उस तरह आप भी मुझे सपोर्ट कीजिए, मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आगे आपके फैमिली फ्रेंड्स पर फॉरवर्ड कीजिए ताकि ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन उन तक भी पहुंच सके। Thank you so much, have a nice day.